नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे e-Mitra IRCTC agent registration के लिए जिन चार चीज़ों की आवश्यकता है, PAN, Aadhaar, mobile, email, उन्हें IRCTC पर डीलिंक या अनरजिस्टर कैसे करें। इससे पहले कि हम स्टार्ट करें, मैं आपसे निवेदन करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि नए वीडियोस के बारे में आपको अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। IRCTC पर e-Mitra Agent Registration के लिए इन चार चीज़ों की आवश्यकता है: mobile number, email, PAN card और Aadhaar नंबर। इन चारों में से कोई भी चीज़ IRCTC पर as a user account register नहीं होनी चाहिए, चाहे आपने पहले किसी सिटीज़न के रूप में एक अकाउंट IRCTC पर बनाया हो और उनमें से इन चारों चीज़ों में से कोई भी एक डॉक्यूमेंट अगर लिंक है तो आपको पहले उसे वहाँ से हटाना पड़ेगा, तभी आप e-Mitra IRCTC agent बन पाएंगे। ये आईडीज़ यूज़र से, User-ID से लिंक होती हैं IRCTC पर, और एक बार अगर IRCTC से हमने हटा दिया तो आप IRCTC से उस User-ID के द्वारा कोई नया टिकट बुक नहीं कर पाएंगे। इसके लिए कियोस्क ऑपरेटर को ये स्टेप्स फॉलो करने हैं कि सबसे पहले I R C T C dot co dot in पर लॉगिन करें। लॉगिन करने के बाद में लॉगिन करते ही उन्हें अपना नाम और User-ID यहाँ पे दिखाई देंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे करना है कि वो अपना ईमेल और Mobile जो IRCTC पे रजिस्टर्ड है, अगर वही ईमेल और Mobile वो e-Mitra IRCTC agent के रूप में यूज़ करना चाहते हैं तो उन्हें वो अपना Mobile और ईमेल वहाँ से हटाना पड़ेगा, IRCTC से हटाना पड़ेगा। उसके बाद में हम PAN और Aadhaar नंबर का अनरजिस्ट्रेशन करेंगे। तो Mobile और ईमेल हटाने के लिए प्रोसेस है कि सबसे पहले आप my account menu पे क्लिक करें, उसमें my profiles link पर क्लिक करें और उसमें अपडेट प्रोफाइल में जाएं। अपडेट प्रोफाइल में आपके सामने नाम और डेट ऑफ बर्थ और सब चीज़ें आपके सामने डिस्प्ले होंगी। यहीं पर आपके सामने Mobile होगा और एक Email-ID होगा, दोनों के आगे एडिट का लिंक आ रहा होगा। आप जैसे ही एडिट करेंगे तो सिस्टम आपको उस Mobile या उस Email-ID पर आपको ऑप्शन देगा कि भाई आप नया Email-ID या नया Mobile नंबर डाल दीजिए, और जैसे आप डालेंगे तो उस नए ईमेल या Mobile नंबर पर आपके एक ओटीपी जाएगा, जिसको आपको डाल के वेरीफाई करना पड़ेगा, जिससे कि आपका Mobile या ईमेल वहां पर चेंज हो जाए। ये चेंज होते ही जो आपका नया ईमेल जुड़ गया या Mobile जुड़ गया IRCTC के साथ, तो आपका पुराना वाला वहां से हट गया। इस तरह से आपका प्रोफाइल से Mobile और ईमेल हट जाएंगे।
अब आप आगे बढ़ें और अपने अकाउंट से माय अकाउंट से माय प्रोफाइल मेन्यू में रिलीज PAN और Aadhaar में जाएं और PAN और Aadhaar को हटाने की प्रोसेस करें। रिलीज PAN और Aadhaar पेज पर जैसे आप पहुंचेंगे तो आपको अपने PAN और Aadhaar नंबर वहां पे विजिबल होंगे User-ID के अगेंस्ट में। आपको वहां पे अपना लॉगिन पासवर्ड डालना है और I have read and agree to terms and condition को टिक करना है और रिलीज PAN Aadhaar आपको बटन क्लिक करना है। जैसे ही आप ये बटन क्लिक करेंगे आपका PAN और Aadhaar उस User-ID अकाउंट से डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा, हटा दिया जाएगा, रिलीज कर दिया जाएगा और आपका ये User-ID भी डीएक्टिवेट हो जाएगा। आप इससे कोई टिकट बुक नहीं कर पाएंगे, परंतु तभी आप ये PAN और Aadhaar e-Mitra IRCTC agent registration के प्रोसेस में यूज़ कर पाएंगे। ये था प्रोसेस कि किस तरह से आप अपना Mobile, Email, Aadhaar और PAN कार्ड IRCTC से हटाएं। धन्यवाद।